जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है याकूब की पत्री, उसका नवां और दसवां वचन। वचन कहता है, वरन दीन भाई अपने उच्च पद पर गर्व करे और धनी अपने हीन दशा पर, क्योंकि वो घास के फूल की भांति समाप्त हो जाएगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, ये उच्च पद कैसे मिलता है? ये उच्च पद है क्या? जब हम दीनता के साथ परमेश्वर के चरणों में आते हैं, जब हम अपने आप में दीन, अपने आप को दीन करते हैं, संसार से अपने आप को अलग करते हैं, क्योंकि दोस्तों परमेश्वर जब भी आपको चुनता है, आपको परमेश्वर संसार से अलग करता है, इसलिए आपको चुनता है और आपको बनाता है, आपको संवारता है, आप में अपनी ज्योति डालता है, अपनी आत्मा डालता है। और जब हम उस दीनता के साथ परमेश्वर के चरणों में रहते हैं तो हमें उच्च पद स्वीकार होता है, उच्च पद मिलता है। वो उच्च पद क्या है? उसका सामर्थ। वो उच्च पद क्या है? उसकी उपस्थिति। वो उच्च पद परमेश्वर की उपस्थिति का आशीष है। दोस्तों, इसलिए पौलुस कहता है कि उसका अनुग्रह निर्बलता में सिद्ध होता है। जब हम निर्बल हैं तो परमेश्वर हमें उठाता है। यीशु मसीह दीन बना, यीशु मसीह गरीब बना ताकि हम धनी बन सके। इसलिए वो कहता है कि धनी व्यक्ति अपनी हीन दशा पर गर्व करे। उसकी हीन दशा क्यों है? क्योंकि धनी व्यक्ति अपनी संपत्ति के बारे में सोचकर डरता है कि आज मेरी संपत्ति मेरे साथ है, कल होगी या नहीं होगी। लेकिन जो दीन व्यक्ति है, जिसने परमेश्वर को ही अपनी संपत्ति मान लिया है, जिसने परमेश्वर को ही अपना धन मान लिया है, जिसने परमेश्वर को ही अपना सब कुछ मान लिया है, उसके पास परमेश्वर की शक्ति, उसका परमेश्वर, उसके पास परमेश्वर का सामर्थ होता है, उसके पास परमेश्वर का ज्ञान होता है, और वो ज्ञान, वो सामर्थ कोई छीन नहीं सकता है, कोई चोर चोरी नहीं कर सकता है। इसलिए वो दीनता की दशा में उच्च पद पाए हुए है। हालेलुया। इसलिए फिलिप्पियों की पत्री उसका दूसरा अध्याय का छठा पद क्या कहता है कि जिसने, यीशु ने परमेश्वर के स्वरूप में होते हुए भी परमेश्वर के समान होने को अपने अधिकार में रखने की वस्तु ना समझा, उसने अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया कि दास का स्वरूप धारण कर मनुष्य की समानता में हो गया। इस प्रकार मनुष्य के रूप में प्रकट होकर स्वयं को दीन किया कि यहां तक आज्ञाकारी रहा और मृत्यु और क्रूस के मृत्यु को उसने सहन किया। हालेलुया। और इसीलिए परमेश्वर ने उसे ऊंचा स्थान दिया, इसलिए परमेश्वर ने उसे वो नाम दिया जो सब नामों में ऊपर है। यीशु मसीह के पैरों के तले हर नाम है, हर नाम, हर शक्ति अस्तित्वहीन हो जाती है यीशु मसीह के सामने आकर। इसलिए मेरे दोस्तों, अपने आप को दीन बनाकर हम परमेश्वर की उपस्थिति को हमेशा महसूस करते रह सकते हैं। जहां हम में घमंड आया, जहां हम में घमंड आया, वहां पर परमेश्वर की दीनता, परमेश्वर का सामर्थ हमसे निकल जाएगा। तो हमारे अंदर दीनता, हमारे अंदर सेवक की भावना हो। इसलिए मरकुस दस तैंतालीस और चवालीस कहता है कि अगर आपको प्रधान बनना है तो अपने आप को सेवक बनाओ, अपने आप को सबका दास बनाओ। इसीलिए यीशु मसीह ने अपने चेलों के पैर धोए थे।
पैर धोए थे और उन्हें बताया था कि सेवा में ही सुख है, सेवा में ही, सेवा में ही आशीष है, दीनता में ही आपको उच्च पद की प्राप्ति होगी और दीनता में ही आपको सुख मिलेगा। पिता परमेश्वर, हम आपसे प्रार्थना करते हैं अपने सुनने भाई बहनों के लिए और खुद के लिए। परमेश्वर, हम आपकी, आप अपनी दीनता को हमेशा अपने में बनाए रखें। इस संसार में रहते हुए, इस चकाचौंध में रहते हुए कहीं हम वरगलाए ना जाएं, कब कहीं शैतान हमारे जीवन में काम ना करे। इसलिए तेरी, इसलिए परमेश्वर दीनता हमारे अंदर रहे ताकि तेरा सामर्थ्य हम में रहे, तेरा, तेरी शक्ति हम में रहे, तेरा एहसास हम में रहे, तेरी ज्योति हम में रहे, तेरा ज्ञान हम में रहे और उस ज्ञान के सहारे हम चलें, उस ज्ञान की शक्ति के अनुसार हम चलें और तेरा जो अनुग्रह है वो हमारी निर्बलता में सिद्ध होता है। इसलिए धन्यवाद देता परमेश्वर। सुनने वाले बहनों के लिए आशीष मांगता हूँ, सुख मांगता हूँ। इस सुबह आपका आशीष यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।